हेलो फ्रेंड, आज की हमारी recipe है बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा कुरकुरा नाश्ता, जो कि बहुत Tasty बनने वाला है, क्योंकि हेल्दी भी होने वाला है, क्योंकि हम इसे वेजिटेबल से नाश्ते को बनाकर तैयार करने वाले हैं, वो भी पाँच मिनट में ये बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं recipe को। अगर recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। इधर हमने एक बाउल लिया है, इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। उसके बाद लेंगे एक शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, इसको इसमें डाल देंगे। इसके सीड्स वगैरह निकाल देने हैं शिमला मिर्च के, उसके बाद ही कट करना। उसके बाद एक गाजर ली है मीडियम साइज़ की ग्रेट करके। उसके बाद दो से तीन ग्रीन चिली डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई। उसके बाद हमने लिया एक टमाटर बारीक कटा हुआ, इसके सीड्स निकाल देने हैं, उसके बाद इसको डाल देना है इसमें। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर से डालेंगे फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ, इससे ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है नाश्ते में धनिया से। उसके बाद डालेंगे हम थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, ब्लैक पेपर थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच। उसके बाद डालेंगे इसमें हम जीरा पाउडर थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच। उसके बाद हमें डाल लेना है इसमें जीरे का पाउडर थोड़ा सा। अभी इसमें हम डालेंगे आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर नहीं है तो नींबू का रस भी ले सकते हो। उसके बाद डालेंगे थोड़ी सी इसमें रेड चिली फ्लेक्स, तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। उसके बाद डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक थोड़ा सा, थोड़ी सी इसमें हम डालेंगे हींग। इससे ना डाइजेशन में भी मदद करता है और टेस्ट में भी बहुत ही अच्छा लगता है हींग डालने से नाश्ता। उसके बाद इसको हमें वेजिटेबल्स को अच्छे से इसे मिक्स कर देना है। इससे ना नाश्ते से बहुत ही चटपटा सा फ्लेवर आता है और बहुत ही अच्छा बनता है इससे नाश्ता। इधर हमने पेस्ट को अच्छे से रेडी कर लिया है, मिक्स कर दिया है, पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। उसके बाद लेंगे एक बॉईल किया हुआ आलू, मीडियम साइज़ का ठंडा आलू लेना है। उसका जो मीडियम वाला ग्रेटर होता है ना, उससे आलू को ग्रेट कर लेने हैं। आप चाहो तो मैसर से मैश कर सकते हो, इसमें गिल्टी बिल्कुल भी नहीं रहनी चाहिए, इसे अच्छे से मैश कर लेना है। उसके बाद हम लेंगे इसमें थोड़ी सी मैदा, तीन से चार चम्मच, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी लेनी है, और इसको इसमें डाल देंगे। आप चाहो तो कॉर्नफ्लोर का भी यूज कर सकते हो और मैदा का भी यूज कर सकते हो, जो आपके पास है वो आप यूज कर लीजिए। उसके बाद सारी चीज़ों को अच्छे से ऐसे मिक्स कर देना है हमें, ऐसे डो जैसे फॉर्म में लाना है इसको मिक्स करते हुए। उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे और थोड़ा सा ऊपर से ऑयल डालेंगे एक चम्मच भरकर। इससे ना डो बहुत ही चिकना और सॉफ्ट लग के रेडी हो जाएगा। उसके बाद अच्छे से नमक को और ऑयल को मिक्स करते हुए हमें सॉफ्ट सा डो लगाकर इसका रेडी कर लेना है। इधर डो लगकर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो। उसके बाद हाथ क्लीन कर लेने हैं, ऊपर से इस हाथों में ना थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है ताकि ये चिपके ना।
उसके बाद इसकी लोई तोड़ लेनी है, जैसे नींबू आकार जितनी बड़ी, ज़्यादा बड़ी नहीं तोड़ेंगे, जैसे पूड़ी बनाते हैं उसी जैसी लोई बनाकर इसकी रेडी कर लेनी है। चकला ले लेना है आपको, उस पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है नीचे और हाथ से इस तरीके से फैला देंगे। आप देख सकते हो इसी तरीके से आपको भी बना लेना है, बेलन से नहीं बेलना है, इस तरीके से फैला लेंगे हाथ से। तो पूड़ी जितना बड़ा साइज़ इसका रखना है और दो बनाकर हमें रेडी करनी है एक साइज़ की। दो बना लिए हैं। उसके बाद जो पेस्ट बना के रखा था सब्जियों का, उसको हमें एक एक दो चम्मच भरकर हम इसमें रख देंगे। बीच सेंटर में रखेंगे और दूसरी वाली पूड़ी को उठाएँगे, इसके ऊपर ऐसे कवर कर देंगे आप और इस तरीके से ना साइड से दबा देंगे ताकि जो कढ़ाई में या पैन में आप सेकोगे तो वो खुलेगा नहीं, इजीली आप ये तैयार कर सकते हो। इस तरीके से दबा देंगे और ऊपर से भी हल्का हल्का दबा देंगे इस तरीके से। ज़्यादा ना इसको पतला करना है ना ज़्यादा मोटा रखना है, थिकनेस आप इसकी देख सकते हो, आपको इस तरीके की रखनी है। इधर नाश्ता बन चुका है, इसको प्लेट में रख लेते हैं और जो बचे हुए हैं उन्हें भी सेम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। इधर हमने पैन ले लिया है, इसमें दो चम्मच भरकर ऑयल डालेंगे, ऑयल को गर्म कर लेंगे और थोड़ा सा ग्रीस कर देंगे इसको, पैन को। ग्रीस करने के बाद जो नाश्ता बनाया था उसको एक को हम रख देंगे। जितना स्पेस होगा कढ़ाई में या पैन में एक साथ उतने सेक लीजिएगा। और गैस को कर देंगे मीडियम फ्लेम पे और इसे अच्छे से सेकने देना है। ऊपर से थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे हल्का सा, ताकि ऊपर से भी हल्का सा सिक जाए। उसके बाद इसको पलट लेंगे इजीली इस तरीके से। दो चम्मच की सहायता से आप पलट लीजिए। उलट पलट करके अच्छे से दोनों तरफ हमें गोल्डन ब्राउन कलर आने तक नाश्ते को सेक लेना है। इधर हमारा नाश्ता सिक कर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर गोल्डन ब्राउन आ चुका है और इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। और जो बचा हुआ नाश्ता है उसे भी सेम इसी तरीके से हम सेक कर रेडी कर लेंगे। इधर हमारा सारा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है गोल्डन ब्राउन, और बहुत ही ज़्यादा ये नाश्ता हेल्दी होने वाला है क्योंकि इसको हमने वेजिटेबल से बनाकर के तैयार किया है और बच्चों को ये नाश्ता बहुत पसंद आने वाला है। आपकी फैमिली को, आपको एक बार आप ज़रूर बनाइए और हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी झटपट वाली कैसी लगी। और बहुत ही पाँच मिनट में ये बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको हमारी थोड़ी सी भी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो।